नमस्कार दोस्तों, मैं नरेंद्र स्वागत करता हूं अपने YouTube channel mechanic ज्ञान पर। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है accelerator पर। गाड़ी जो है चलते चलते बार बार accelerator छोड़ रही है और पकड़ रही है, छोड़ रही है और पकड़ रही है और बहुत ही ज़्यादा जो है पुअर पिकअप हो रहा है। तो दोस्तों इसमें लैपटॉप लगा के चेक करेंगे कि क्या कोड आ रहा है और क्यों बार बार जो है accelerator छोड़ रही है और पूरा जो है डिटेल में बताएंगे। और एक प्रॉब्लम और है दोस्तों कि जो यूरिया है वो भी ये बार बार उठा रही है, छोड़ रही है, उठा रही है और छोड़ रही है, मतलब कम उठा रही है, उतना नहीं उठा रही है जितना उठाना चाहिए। तो जानेंगे पूरा डिटेल से इस वीडियो में, बने रहिए वीडियो के अंत तक और देखिए। और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं।
सो दोस्तों लैपटॉप लगा के रखा हुआ है और आप इसमें देख सकते हो कि पैंतीस पचहत्तर और बारह इकतालीस दोनों ही कोड आए हुए हैं। बारह इकतालीस जो accelerator Pedal का है और पैंतीस पचहत्तर जो है यूरिया का है। तो बारह इकतालीस को ही हम पहले सॉल्व करेंगे वन टू फोर वन को accelerator Pedal का। तो सबसे पहले जो है हम accelerator Pedal की जो वायरिंग है, सप्लाई है, वो चेक करेंगे, पेडल पर सप्लाई प्रॉपर आ रही है कि नहीं आ रही है। तो मैंने जो है मल्टीमीटर ले लिया है और ये वाली जो पिन है इसको हम बाहर निकाल के एक बार सप्लाई को अच्छे से चेक करते हैं।
सो फ्रेंड्स, ये जो आप पिनें देख रहे हो, सबसे सेंटर में जो है वो है सप्लाई की और उसके आसपास सिग्नल और जो बाहर ही बाहर कॉर्नर कॉर्नर में ग्राउंड है। तो सभी में पाँच पाँच वोल्टेज या पाँच से ऊपर नीचे सप्लाई दिखाना चाहिए। तो एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए, एक बार इसको अच्छे से दे, दोबारा देखता हूँ। तो इधर की तीन पिन में बराबर सप्लाई दिखा रहा है, तो उधर की तीन पिन में चेक कर लेते हैं। यहाँ भी बराबर है, यहाँ भी बराबर है। सो फ्रेंड्स, सप्लाई तो वेल डन एकदम ओके है। तो हो सकता है accelerator Pedal शॉर्ट हो गया हो, इसका accelerator Pedal का सेंसर काम नहीं कर रहा। तो मेरे पास एक पुराना accelerator Pedal पड़ा है जो कि टूटा हुआ है, लेकिन वो काम कर रहा है। तो मैं एक बार इसमें जो है कपलर डाल के एक बार चेक कर लेता हूँ कि कोड इनएक्टिव हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो एक बार पिन लगा देता हूँ।
ये देख सकते हो पेडल बिल्कुल ओके है। ये जो पंजा है दबाने वाला, बाकी सेम है, पंजा है जो दबाने वाला वो टूट गया था इसका, इसीलिए इसको चेंज किया था और ये मेरे पास ही पड़ा, कस्टमर लेके नहीं गया। तो अभी इसमें इसमें जो है कपलर डाल लेता हूँ मैं। इसको चेकिंग करने के लिए ही रखा हुआ है, क्योंकि नया लाएंगे दोस्तों तो फिर नया का जो है ख़राब हो जाएगा, तो कोई लेगा नहीं उसको। तो पुराना जो है इससे मैं काम चला लेता हूँ, इससे पता लग जाएगा कि accelerator Pedal ख़राब है कि नहीं है। ये काम बिल्कुल अच्छे से करता है, बस इसका जो पंजा है वो टूट गया है। तो एक बार लैपटॉप में देख लेते हैं। अभी आप देख रहे हो दोस्तों कि जो 1241 है वो इनएक्टिव हो गया है, यानी कि इसका जो accelerator Pedal है वो शॉर्ट है, वो काम नहीं कर रहा। तो मैं accelerator Pedal को बदल दूंगा और जो ये बचा है कोड 3575, इसके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, उसे ज़रूर देखिए।